चूँकि हम एक डेमोक्रेटिक कंट्री के सिटीज़न हैं, लोकतांत्रिक देश के नागरिक हैं, तो हमारे लिए एकदम ज़रूरी है कि हम लोग प्रेस के बारे में समझें। प्रेस का मतलब होता है कि जो न्यूज़ छपती है अखबारों में या जो न्यूज़ आप लोग देखते हैं, पढ़ते हैं, वो प्रेस के माध्यम से ही छपती है, ठीक है। प्रेस रिपोर्टर्स होते हैं जो न्यूज़ लाते हैं दूसरे जगहों से, उसे छाप करके हम लोगों को तो भेजा जाता है। तो वो जो प्रेस है, वो जो न्यूज़ रिपोर्टिंग है, जो न्यूज़ है, जो जहाँ पर न्यूज़ छपता है, वो जो प्रेस है, वो किस हद तक फ्री है अपने कंट्री में या दूसरे कंट्रीज़ में, वो किस हद तक फ्री है, ठीक है। ये हम सभी को जानना एकदम आवश्यक है कि इसे प्रेस को पूरी तरह फ्री कर दिया जाए, इसको जैसे मन हो वैसे काम करे, या इस पर कुछ रेस्ट्रिक्शंस, कुछ उस पर प्रतिबंध भी लगा रहना चाहिए। तो आपके क्या विचार हैं, आप अपना राय ज़रूर दें। लेकिन ये चैप्टर हम पढ़ेंगे, समझेंगे। आपको यहाँ पर Dorothy L.Sayers ने, जो कि एक महिला हैं, और बता दें कि Dorothy L.Sayers Oxford University से ग्रेजुएट करने वाली महिलाओं में प्रथम थी, ठीक है। ये आपको लिखा ही होगा, इसमें लिखा है। तो आप बढ़िया चैप्टर है, बहुत ही अच्छा चैप्टर है, ज़रूर अच्छे से पढ़ेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। Dorothy L.Sayers 1893 में इनका जन्म हुआ था, 1957 में इनकी मृत्यु हुई थी। एसेइस्ट, एसेइस्ट मतलब निबंधकार थी, प्लेराइट नाटककार थी, नाटक भी लिखती थी, पोएट कवि भी थी, and writer of detective fictions, fiction का मतलब होता है उपन्यास, जासूसी उपन्यास भी उन्होंने लिखा था। Was educated at Somerville College Oxford, वो ऑक्सफोर्ड में समरविले कॉलेज में उनकी शिक्षा दीक्षा हुई। इन 1915, 1915 में Sayers became one of the first woman to graduate from Oxford University. 1915 में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट होने वाली, स्नातक होने वाली वो महिलाओं में प्रथम थी। हर पब्लिश्ड वर्क्स इंक्लूड, उनके द्वारा जो लिखी गई किताबें, जो पब्लिश हुई, जो प्रकाशित हुई, उन किताबों के कुछ नाम यहाँ पर दिए गए हैं। Clouds of Witness, Unnatural Death, Lord Peter Views the Body, Nine Tailors, Gaudy Night, ठीक है। She has edited Great Short Stories of Detection, उन्होंने Great Short Stories of Detection नाम के बुक को भी एडिट किया, संपादन किया उस, उसका। And published a complete, sorry competent है, and published a competent verse, verse का मतलब होता है पद्य, ठीक है। ट्रांसलेशन ऑफ इन्फर्नो, इन्फर्नो नाम के बुक का वर्स ट्रांसलेशन उन्होंने किया, पद्य में, कविता के रूप में उन्होंने ट्रांसलेशन किया उसका, इस बुक का। इन द एसे, ये जो एसे है, ये जो How Free is the Press है आपके चैप्टर में, जो चैप्टर है, ये एसे है, ठीक है, निबंध है।
How free is the press, she writes with clarity of thought. वो एकदम फ्री थॉट से, एकदम क्लियर थॉट से एकदम वो लिखती हैं। To make a strong case, एक एकदम स्ट्रॉन्ग, एक मजबूत केस, एक मजबूत मामला बनाने के लिए, किसके खिलाफ? Against misreporting by the press. Press के द्वारा जो मिस रिपोर्टिंग की जाती है, कभी-कभी गलत खबरें फैलाई जाती है, गलत अफवाह भी फैलाया जाता है, ठीक है, किसी के दबाव में या किसी व्यक्ति के या किसी राजनीतिक पार्टियों के दबाव में वो, या किसी गैंग के दबाव में कुछ मिस रिपोर्टिंग भी किया जाता है। और against the misuse of the freedom of press, और प्रेस का जो फ्रीडम है, प्रेस की जो आज़ादी है, उसको उसको मिसयूज़ करने के खिलाफ, उसका जो मिसयूज़ होता है, ठीक है, जो जो पावरफुल लोग हैं वो प्रेस की जो आज़ादी है उसका मिसयूज़ भी करते हैं अपने फ़ायदे के लिए, अपने पार्टी के फ़ायदे के लिए या खुद के फ़ायदे के लिए, अपने बिजनेस के फ़ायदे के लिए प्रेस के फ्रीडम का यूज़ करते हैं। तो इसके खिलाफ उन्होंने बहुत ही अच्छी अच्छी बातें इसमें लिखी हैं जो हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं चैप्टर। अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, इससे अच्छा लगता है मुझे, और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि जल्द से जल्द आप तक हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचे। और बहुत सारे चैप्टर का वीडियोस बन चुका है तो वो ज़रूर देखें, ठीक है। एक्सप्लेनेशन, हिंदी एक्सप्लेनेशन, और ऐसा कोई नहीं समझाएगा वो, ऐसा मुझे लगता है। आप लोगों को क्या लगता है ज़रूर कमेंट करके बताएं। चलिए शुरू करते हैं। That without a free press, ऐसा है कि फ्री प्रेस के बिना, जो जो आज़ाद प्रेस है, ठीक है, उसके बिना there can be no free people, आज़ाद लोग नहीं हो सकते। अगर प्रेस फ्री नहीं है तो लोग भी फ्री नहीं रह सकते हैं, आज़ाद नहीं रह सकते, गुलाम बन जाएंगे। Is a thing that all free people take for granted, और ये एक ऐसी चीज़ है जिसे सभी लोग हल्के में ले लेते हैं, इसका कोई महत्व, फ्री प्रेस का कोई वैल्यू लोग नहीं देते हैं, कोई महत्व नहीं देते हैं। We need not discuss it, हमें इस पर डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है कि लोग वैल्यू देते हैं कि नहीं देते हैं, क्यों नहीं देते हैं, इस पर हम डिस्कस नहीं करेंगे। Nor will we at this moment discuss the restrictions, और ना ही इस वक्त, at this at this time, इस समय, एट दिस मोमेंट, इस समय हम ना ही इस बात पर डिस्कस करेंगे कि the restrictions placed upon the press in time of war, युद्ध के समय में, वॉर के समय में, युद्ध के समय में जो प्रेस पर जो रेस्ट्रिक्शंस, जो प्रतिबंध लगा दिए जाते हैं, उस पर भी हम लोग कोई चर्चा नहीं करेंगे, कोई डिस्कस नहीं करेंगे। जब दो देशों में लड़ाई होती है, ठीक है, तो उस देश में जो है वो प्रेस पर प्रतिबंध लगा दिया जाता है ताकि लोगों तक कोई खबर ना पहुंचे, ठीक है, क्योंकि लोगों के दिल में दहशत पैदा हो जाएगा, भगदड़ मच जाएगी पूरे देश में, इस वजह से भी लगा। खैर इस पर हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे। एट सच टाइम्स, उन समयों पर, ठीक है, all liberties have to be restricted, सारे आज़ादियों को रोक देना पड़ता है, सब सारे आज़ादियों पर प्रतिबंध लगा देना पड़ता है। फ्री पीपल मस्ट सी, जो आज़ाद लोग हैं वो अवश्य देखते हैं, to it that when peace comes, जब शांति आती है, जब युद्ध टल जाता है, जब शांति आती है, फुल फ्रीडम इज रिस्टोर्ड, सारी आज़ादी फिर से रिस्टोर हो जाती है, मतलब फिर से उसी तरह प्रेस को फ्री कर दिया जाता है। इन द मीन टाइम, इस बीच, इट मे बी होलसम, ये अच्छा होगा, it may be wholesome, wholesome मतलब अच्छा होगा, ठीक है, इट मे बी होलसम, ये अच्छा होगा, टू कंसीडर, कि समझ लें, व्हाट दैट फ्रीडम इज, कि वो आज़ादी है क्या, जो प्रेस की जो जिस आज़ादी की बात हम कर रहे हैं वो आज़ादी है क्या, and how far it is truly desirable, और कहाँ तक ये सही है, वो जो आज़ादी है, प्रेस की जो आज़ादी है, फ्रीडम है, वो क्या है और वो कहाँ तक सही है, इसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लें तो बेहतर होगा। It may turn out to be no freedom at all, ये कभी कभी जो है वो बिल्कुल आज़ादी के रूप में सा, साबित नहीं हो सकता, पूरी तरह आज़ादी ख़त्म कर दी जाती है, ठीक है। It may be turn out, ये साबित हो सकता है, क्या साबित हो सकता है, नो फ्रीडम, कोई भी आज़ादी नहीं, बिल्कुल, एट ऑल मतलब बिल्कुल नहीं, बिल्कुल भी कोई आज़ादी नहीं के रूप में साबित हो सकता है। और या even a mere freedom, freedom for to tyrannies, tyrannies का मतलब होता है अत्याचार, या फिर ये अत्याचार के लिए भी आज़ादी हो सकती है। कभी-कभी ऐसा होता है कि प्रेस को पूरी तरह आज़ाद करने से अत्याचार को भी बढ़ावा मिलता है। और for tyrannies is in fact, और अत्याचारियों के लिए वास्तव में the uncontrolled freedom of one man और one gang to impose its will on the world. अगर uncontrolled freedom of one man, अगर एक इंसान की, किसी एक इंसान का अनकंट्रोल्ड फ्रीडम, अनियंत्रित आज़ादी दे दी जाए, अगर एक इंसान को अनियंत्रित आज़ादी दे दी जाए, मतलब उसके अंदर में अगर प्रेस आ जाए, ठीक है, या किसी एक गैंग के अंदर में अगर प्रेस आ जाए, to impose its will on the world, तो वो क्या करता है, पूरे दुनिया पर अपना जो विल है, अपनी जो इच्छा है, वो थोप देता है। आप लोग देखते होंगे कि जो प्रोडक्ट आपको नहीं भी खरीदना होता है, इतना प्रचार, इतना प्रचार, इतना ऐड आपको दिया दिखाया जाता है कि आप परेशान हो जाते हैं। कभी-कभी देखते हैं कि चलिए ख़रीद के देखते हैं। तो इस तरह से वो हर एक चीज़ हमें दिखाने का प्रयास किया जाता है। कभी-कभी एकदम बेकार की चीज़ न्यूज़ न्यूज़ आप खोलिएगा तो पूरे दिन बकवास न्यूज़ पर चलता रहता है। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वो जो प्रेस है, जिस न्यूज़ पर, जिस न्यूज़ चैनल पर बकवास न्यूज़ दिखाया जाता है आपके फ़ायदे का, आपकी बातों को नहीं दिखाया जाता है, जनता की तकलीफ़ को नहीं दिखाया जाता है, तो इसका मतलब समझ लें कि वो जो न्यूज़ चैनल है वो पक्का किसी न किसी गैंग, किसी न किसी पार्टी या किसी न किसी व्यक्ति के अंदर में है। वो प्रेस पूरी तरह फ्री नहीं है। समझ रहे हैं? हाँ, आगे बढ़ते हैं, अगला पैराग्राफ देखते हैं। सेकंड पैराग्राफ देखते हैं। When we speak of the freedom of the press, जब हम प्रेस के फ्रीडम की बात करते हैं, वी यूजुअली मीन, तब हमारा खास करके मतलब होता है freedom in a very technical and restricted sense, एकदम तकनीकी और बाधित रूप से आज़ादी, ऐसी आज़ादी जो तकनीकी भी हो और उस पर कुछ रेस्ट्रिक्शंस भी रहें, पूरा खुली आज़ादी नहीं। अगर खुली आज़ादी किसी भी चीज़ को मिल जाती है, चाहे वो प्रेस हो या इंसान हो, तो वो अपनी मनमानी करने लगता है। तो प्रेस को भी जो आज़ादी मिलती है, फ्रीडम, फ्री फ्रीडम जो मिलता है, एकदम पूरी आज़ादी, वो पूरी आज़ादी हम इस रूप में बात करते हैं कि उसे एकदम टेक्निकल और रेस्ट्रिक्टेड सेंस में, बाधित रूप में, उसे नियंत्रण रूप में उसे आज़ादी मिले प्रेस को, ठीक है। नेमली अर्थात फ्रीडम फ्रॉम डायरेक्शन और सेंसरशिप बाय द गवर्नमेंट। किस चीज़ से आज़ादी मिले? गवर्नमेंट के द्वारा, सरकार के द्वारा जो प्रेस पर फ्रीडम, डायरेक्शन और सेंसरशिप जो लगाए जाते हैं, सेंसरशिप का मतलब होता है नियंत्रण में रखना, कंट्रोल में रखना। तो गवर्नमेंट के द्वारा जो प्रेस को कंट्रोल में रखा जाता है, सेंसरशिप, उस पर नियंत्रण जो लगाया जाता है उससे, और गवर्नमेंट के डायरेक्शन से, गवर्नमेंट जो दिशा निर्देश देती है प्रेस को, उससे आज़ादी, हम उस आज़ादी की बात करते हैं। मैं आज़ाद उस आज़ादी की बात करता हूँ, मतलब लेखक बता रहे हैं। इन दिस रिस्पेक्ट, इस संबंध में, the British press is under ordinary condition, जो ब्रिटिश प्रेस है, जो इंग्लैंड का जो प्रेस है, इंग्लैंड की जो मीडिया है, वो एक साधारण स्थिति में, जब देश की स्थिति सामान्य हो, सिंगुलरली फ्री, तब वो खास करके फ्री होती है, उस पर कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं होता है। It can attack the policy and political character of ministers, और ये जो प्रेस है वो अटैक कर सकता है, आक्रमण कर सकता है। आक्रमण करने का मतलब यहाँ पर वो उसे, उस पर दबाव बना सकता है, उस पर प्रश्न पूछ सकता है, आ, किस चीज़ के बारे में, किसी मिनिस्टर से, उसके पॉलिसी, उसके नीति और उसका जो पॉलिटिकल कैरेक्टर है, ठीक है, उसका जो चरित्र है, उसका जो उस पर कोई कानूनी धारा नहीं चल रही है, उस पर कोई केस नहीं चल रहा है, या फिर वो किसी आपराधिक मामले में तो नहीं है, इस तरह का वो आवाज़ उस क्वेश्चन जो है वो मिनिस्टर मिनिस्टर से पूछ सकता है press. Interfere in the delicate machinery of foreign diplomacy, विदेश नीति पर भी एक डेलिकेट मशीनरी में एक एक विनम्र रूप से वो सवाल पूछ सकता है।
Conduct campaigns to subvert the constitution, constitution के सबवर्ट में मतलब संविधान, सबवर्ट का मतलब होता है पतन होने का कारण, नष्ट होने का कारण, ठीक है। तो संविधान को ऐसे कारण, ऐसी बातें, ऐसी योजनाएं या ऐसा कोई नियम जो संविधान को खतरे में डालता हो, उस देश के संविधान को खतरे में डालता हो, उस देश के संविधान के पतन का कारण हो, उसके खिलाफ वो कैंपेन कंडक्ट कर सकती है। वो वो कैंपेन मतलब वो आंदोलन कर सकती है या लोगों को भड़का सकती है, इस तरह से मीडिया कर सकती है। इनसाइट सिटीजन्स, इनसाइट का मतलब होता है उकसाना, सिटीजन को उकसाने का काम कर कर सकती है, करती है, ठीक है। टू डिसकॉन्टेंट एंड रिवेलियन, उसके असंतुष्टि को बढ़ाने के लिए सरकार के प्रति, और उग्र मतलब रिवेलियन का मतलब होता है विद्रोह को बढ़ाने के लिए। एक्सपोज स्कैंडल्स, घोटालों को एक्सपोज करने के लिए, घोटालों को लोगों के सामने लाने के लिए, भंडाफोड़ करने के लिए। एंड फोमेंट ग्रीवेंसेस, फोमेंट मतलब ही होता है उकसाना, और ग्रीवेंसेस मतलब होता है वही विद्रोह या असंतोष। तो लोगों का जो, लोगों के मन में सर, सरकार के गलत नीतियों के खिलाफ जो प्रेस जो है वो आवाज़ उठाती है, लोगों के मन में वो उस, उस उकसाती है लोगों को। लेकिन हमारे इंडिया में क्या है, जिसकी गवर्नमेंट, जिसका सरकार होता है, जिस पार्टी की, वो पार्टी क्या करती है, प्रेस पर पूरा दबाव बनाकर रखती है, ठीक है, प्रेस को प्रेस करके रखती है ताकि वो सरकार के खिलाफ आवाज़ नहीं उठा सकते। आप देखते होंगे आपके टीवी पर बहुत सारे न्यूज़ चैनल हैं जो हमेशा दूसरा न्यूज़ दिखाते हैं, सरकार के कमियों को नहीं दिखाते हैं, ठीक है। तो इन सब चीज़ों से फ्री, अगर प्रेस अगर इन सब चीज़ों से फ्री नहीं है तो इसका मतलब है कि हम लोग भी फ्री नहीं हैं, ठीक है। And generally harry and belabour the servants of the state. Harry का मतलब होता है परेशान करना, बीलेबर का मतलब होता है धुनना, खूब पीटना। तो यहाँ पर जो प्रेस है वो किसी देश के सर्वेंट को, मतलब देश का सर्वेंट कौन होता है, किसी स्टेट का सर्वेंट कौन होता है, वहाँ का नेता होता है। सर्वेंट मतलब नौकर जो है, नेता क्या है, वो हमारा नौकर ही है, ठीक है, वो हमारे लिए काम करने के लिए वो बना है पद पर, हमने बिठाया उसे। तो प्रेस क्या करती है, उसे परेशान और उसे पीटने का काम करती है। तो यहाँ पर पीटना का मतलब, धुनना का मतलब पीटना नहीं होगा हाथ पाँव से, उससे उस पर दबाव बनाती है, उसको हमेशा डर रहता है कि मेरी मेरी कमी ना निकल जाए, और प्रेस हमेशा चाहती है कि इसकी कमी को खोजें, ठीक है। विद ऑलमोस्ट परफेक्ट लिबर्टी, और ये सब ब्रिटिश में, ब्रिटेन में ये सारी चीज़ें जो है वो एकदम परफेक्ट आज़ादी से, एकदम सच्चे आज़ादी के साथ, वो अच्छे आज़ादी के साथ, वो परफेक्ट लिबर्टी, लिबर्टी मतलब आज़ादी के साथ, पूर्ण आज़ादी के साथ वो करती है। ऑन ओकेजन, अवसर आने पर, it can become a become become weapon, weapon मतलब हथियार, प्रेस जो है वो एक हथियार के रूप में भी काम आता है लोगों को। To coerce the government, government पर कोर्स फोर्स डालने के लिए, कोर्स मतलब फोर्स होता है दबाव डालना, ठीक है, गवर्नमेंट पर दबाव डालने के लिए। To conform to what it asserts to be the will of the people, जो असर्ट का मतलब होता है दृढ़ता से कहना, जो प्रेस जो दृढ़ता से कहती है लोगों की इच्छा को, पीपल के विल को, इच्छाओं को जो प्रेस जो दृढ़ता से कहती है उसके अनुरूप, कन्फर्म का मतलब होता है किसी चीज़ के अनुरूप चलना, उस बातों को, जनता की बातों के अनुरूप चलने के लिए गवर्नमेंट पर कोर्स डालती है, फोर्स डालती है, दबाव डालती है, ठीक है। चलिए अब अगला पैराग्राफ देखते हैं। नहीं तो दोस्तों बड़ा वीडियो बन जाता है तो फिर वो बच्चों को भी पढ़ने में मन नहीं लगता है, आधे एक घंटे का वीडियो मैं बना देता हूँ तो, ठीक है। चूँकि ये कोई स्टोरी तो है नहीं जो मन लगेगा, तो इसको मैं, मेरा विचार है कि इस चैप्टर को मैं तीन वीडियो में इस चैप्टर को कंप्लीट करूँ। तो अभी फ़िलहाल यहाँ तक छोड़ देते हैं और अगले दो वीडियो में ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ तक कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताएं, कमेंट में बताएं। और वीडियो अगर अच्छा लगा, अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मेरा नया चैनल है प्राउड टू बी बिहारी, उसे भी सब्सक्राइब कर दें, सपोर्ट करें। और बहुत सारे चैप्टर का एक्सप्लेनेशन, हिंदी एक्सप्लेनेशन कंप्लीट है, करीब आपके पूरे बुक में टोटल इक्कीस चैप्टर हैं प्रोज पोएट्री मिला करके, तो उसमें से करीब जो है वो पंद्रह सोलह चैप्टर का जो है, पंद्रह चैप्टर का एक्सप्लेनेशन कंप्लीट है। पाँच छः चैप्टर बाकी हैं जो आपके बहुत जल्द कंप्लीट कर दिए जाएंगे। तो वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दें, कमेंट करें और अगला वीडियो जो है अगले पैराग्राफ का वो मैं जल्द ही लाऊंगा। दो अगले दो वीडियो में ये पूरा चैप्टर क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो जुड़े रहें हमारे साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपके सब, आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंचे। Thank you so much, bye bye, take care.